तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल विराट कोली ओफ इलेक्ट्रिकल इंजिनिंग पे आज हम एक बात करने वाले हैं कि अगर आप ये वीडियो मेंने वैसे बना रखे देखिए जॉब का क्रेज हर किसी को होता है ठीक है टैग लाइन से भ या फिर आपके कोई और जॉब ऑप्षिंग नहीं है ठीक है जैसे फॉर एकजामपल मैं एक एक एगजामपल देता हूं मान लो कोई लड़का है ठीक है सेंटर गवश्ट्र से ओबरेज हो चुका है ठीक है एक एक एकजांपल दे रहा हूं और उसके पास और कोई आप्ष साल के बीच के जितने यंग्स्टर्स है या 22 से लेके 27 साल के बीच के जितने यंग्स्टर्स हैं clarity for youth की मैंने चैनल डाले अगर पसंद आता है तो इस वीडियो को भी और शेर कर सकते हुआ पर मैं सई पड़का है जो जूनियर इंजिनियर या असिस्टेंट इंजिनियर की त्यारी कर रहा है और वो 20 से लेके 27 साल की उमर के बीच का है ठीक है दूसरा है जो 27 28 को क्रॉस कर चुका है पी एस यू की भी सेंटर गवर्मेंट की भी एज जा चुकी है तो बस स्टेट की तरफ को अब वो रुख करेगा अपना ठीक है यहां से दो होगी पहले मैंने clarity बता दिया यहां से ठीक है तो उसके पास तो स्टेट का यह option है स्टेट में अगर कोई वीडियो बनाने का क्या तात्वरी है कि आपको mentally strong होके जाना है अगर आप UPCL में नौकरी करना चाते हैं देखिए सरकारी नौकरी सबको अच्छी लगती है ठीक है सरकारी नौकरी में सबका aim होता है काम करने वाला लेकिन मैं सच बता रहा हूं जब से lack of staff हुआ है ना सरका चलगा अपने आप तुम्हें पता चलना शुरू होजेगा एक दो महिने बाद ठीक है कि मैं क्या बोल रहा हूं lack of staff is increasing work pressure ठीक है अब lack of staff है government jobs में ठीक है सीधी सी बाद है अब ये lack of staff government jobs में क्या है मैं आपको बिल्कुल clarify कर देता हूं क्या हो रहा है जब भी कभी recruitment किसी भी चीज़ का किसी भी government job का खासकर state में तो मैं बोल रहा हूं center में इतना नहीं है state government में जितनी पोस्ट हमेशा sanctioned होती है ना उससे कम पे recruitment निकाला जाता क्यों ताकि एक बंदे को उतनी तनका दे के उसको बहुत ज़ादा काम कराया जाए यानि एक ही आदमी को कई चीज़ों क इन चार्ज बनाया जाए फॉर एक्जामपल अगर हम यूपी पीसेल की बात करें तो यूपी पीसेल में एक जेई एक से ज़्यादा सबस्टेशन का भी इन चार्ज होता है किसी किसी जगह पे हाई lack of staff है वो आप किसमत वाले होंगे कि आपको किसी ऐसी जगह पे posting होगी कि कि आपके अंदर कई कई जगह तो staff भी कम है निचे है तो labor को manage करना खासकर discom में बहुत मुश्किल काम होता है क्योंकि एक जी ही होता है सबस्टेशन का मालिक तो सारी की सारी जिम्मेदारी उसी के पास होती है ठीक है मैं discom की बात कर रहा हूँ और discom खासकर state में ये target oriented job हो target oriented सरकारी नोकरी क्या होती है target oriented सरकारी नोकरी वो होती है जहां पर officer को pressurized किया जाता है कि भाई ये काम तुझे करना ही करना है ठीक है मान लो for example गाउं से बिल नहीं आ रहा discom में तो junior engineer assistant engineer पे ये जिम्मेदारी होती है वो जैसे तैसे भी करके लेके आए चाहे हुने campaign चला पड़े कोई कुछ करना पड़े तो उनको राजस्व वसूली का एक headache होता है यानि कि जिस job में आपके अंदर एक headache है mental pressure है राजस्व वसूली से लेके power theft से लेके target दिया जाता है कि तेरे area में कम से कम power theft होने चीए ठीक है तो line losses कम से कम होने चीए ठीक है तो उसका सारा जित कम जई के सर पे ही होता है ठीक है तो इतना heavy pressure handle करने के लिए तो यही तो depression का कारण है डिसकॉम में कारण क्या और staff नीचे है नहीं labor को manage कैसे करें इतना सारा काम कराने के लिए ठीक है फिर political interference और जादा political interference और जादा ठीक है local politics जो involved होती है भाई इसका रहन दे यह तो अपना बंदा है इसका बिल माफ कर किसी भी तरीके से अब वो बिल माफ करेगा वहां से प्रेशर आएगा कि भाई लेके क्यों नहीं आया अब वहां पे local politics स्टार्ट होगी तो जब इस तरीके की कोई जॉब होती है जिसके सराउंड हर चीज खेलती है वहां पे बंदा पिसता है म स्टाफ के बीच में ओदासा यह और कि रौद कर बादयता खैव पीरावर बीच वाली टिकी इना लोवर स्टाफ के बीच में और ह्यर ऑफिशल मनलब यह वाली साइड बंदी बिलें इसकने आप को बहुत जच्चाद दिखा देंगे ठीक है बहूत सारे YouTube चिरनल है थीक है इसके बाद तो life पल्टेजेगी उसके बाद life पल्टेजेगी challenges आते हैं जब आप उस चीज़ पे पहुंचाते हैं वो तो bookish knowledge पढ़के तो आपको लगता है मैं तो बड़ा महारती इंजिनियर बन गया लेकिन जब challenges आते हैं life में जब आप एक theoretical life से professional engineering life की तरफ को आते हो ना तब आपको पता चलता है कि engineering line है क्या यहां पर कितना mentally strong बंदा चीए यहां पर कितनी जबरदस तरीके की वो चीए होती है मतलब एक handling capacity चीए तो वो हर किसी के बसकी बात नहीं होती क्यों फिर मेरे को एक बात बता ना यूपी पी सेल में होते वे बच्चे यूपी आर्विनल का फॉर्म डाल रहे हैं त्यारी कर रहे हैं वो ठीक है कि यहां से हम वहां shift होएं क्यों वहां पर shift का काम है यानि कि 8 गंटे काम हुआ खतम हो गया तुमारा काम ठीक है लेकिन यहां पर alert रहना पड़ता है alertness भी आपके अंदर होनी चीए means you should be a combination of all things एक तो आपको labor manage करना आना चीए management का काम करना आना चीए भुकाल आपके अंदर होना चीए ठीक है तीसरी चीज political pressure आपको handle करना आना चीए ठीक है campaigns आपको चलाने आने चीए ठीक है पांचवी चीज कोई आपको उल्टा सुल्टा कह दे तो आपके अंदर सेहन शक्ती होनी चीए यानि जिसके अंदर सेहन सकती भी है सिरफ वही ये काम कर सकता है ठीक है तो आप अगर इन characteristics के अंदर आते हैं तो जरूर form apply करिए नहीं आते तो आप generation की तरफ जा सकते हैं SSEJE की तरफ जा सकते हैं RRB JEE की तरफ जा सकते हैं थैंक यू